किसान भाइयों, लगभग सभी किसान भाइयों ने अभी देसी प्याज की फसल बो दी है और उनकी वेजिटेटिव ग्रोथ जो होती है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। तो किसान भाइयों, इस समय हम प्याज की फसल में मतलब क्या-क्या सावधानी बरतें और क्या-क्या उसमें ध्यान रखें ताकि हमारी प्याज की फसल में आगे बीमारी ना आ पाए और उनकी वेजिटेटिव ग्रोथ जो है वो अच्छी हो पाए और हमें लास्ट तक उसमें अच्छी उपज प्राप्त हो सके। तो किसान भाइयों, इसके लिए आपको यह करना चाहिए कि जैसे आपने प्याज की फसल लगा दी है और उनकी हल वेजिटेटिव ग्रोथ जो है वो स्टार्ट भी हो चुकी है, यानी प्याज फूट के वो चलने स्टार्ट हो गए हैं। तो किसान भाइयों, इस समय आपको इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि आपको उसमें जो रहे फंगिसाइड के लिए नहीं, लेकिन मतलब जो मेन ज़मीन के लिए, ज़मीन के लिए उसमें आपको कुछ फंगिसाइड को मिला के माइक्रोन्यूट्रिशन के साथ डालना चाहिए, जिससे उसमें क्या है कि जो जड़ गलन का रोग रहता है, यानी कि जो root rot desease रहती है, जो ज़मीन के अंदर जो फंगल डिसीज़ रहती है वो उसमें नहीं आ पाए। तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए कि जो thiophanate methyl seventy percent W P powdery form में जो फंगिसाइड आता है उसको आपको लेना चाहिए और उसके साथ में आ, कोई जो sulphur रहता है wdg फॉर्म में अस्सी परसेंट वाला, उसको लेके आप अच्छे वाले माइक्रोन्यूट्रिशन के साथ मिला के आप ज़मीन में फूंक दीजिए और उसके साथ आप पानी चला दीजिए। या फिर इसके अलावा आप दूसरा फंगिसाइड भी ले सकते हैं, जैसे कार्बेंडिजम, मैनकोजेब और कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, इस प्रकार के जो टेक्निकल वाले जो फंगिसाइड रहते हैं उनको भी ले लीजिए और उसके साथ में एक wdg sulphur अवश्य मिलाए और माइक्रोन्यूट्रिशन मिला के उसको आप ज़मीन के साथ दे दीजिए। यदि इसके अलावा आपकी जो फसल है उसमें, यानी जो आपके खेत है उसमें दीमक की समस्या भी रहती है कि अगर आपके खेत में दीमक लगते हैं तो उसके लिए आप कोई सा भी एक इंसेक्टिसाइड जो जी आर ग्रेन्युअल फॉर्म में आता है, जैसे कि fipronil zero point six G R या फिर कार्टप हाइड्रोक्लोराइड, वो भी जी आर फॉर्म में, ऐसे जो कीटनाशक रहते हैं उनको भी आप इसके साथ मिलाकर डाल सकते हैं यदि आपके खेत में दीमक की समस्या है तो। और किसान भाइयों, इसके अलावा ये तो जो ज़मीन की बात हो गई कि आपको ज़मीन के साथ क्या ध्यान रखना चाहिए ताकि उसमें आपकी बीमारी नहीं आ सके। इसके अलावा किसान भाइयों, आप ऊपर से उसमें क्या स्प्रे करें ताकि आपकी फसल की जो वेजिटेटिव ग्रोथ अच्छी रहे और उसमें जो रस चूसक कीट है thrips वो भी नहीं आ पाए। तो उसके लिए आप अच्छे इंसेक्टिसाइड लीजिए जो सिस्टमेटिक और कॉन्टैक्ट दोनों हो, जैसे कि फिप्नो जो फिप्रोनिल रहता है और इमिडाक्लोप्रिड का कॉम्बिनेशन आता है फोर्टी फोर्टी परसेंट में, वो ले सकते हैं। या फिर आप जो क्लोरोपाइरीफॉस आता है फिफ्टी परसेंट वाला वो ले सकते हैं। इसके अलावा आप प्रोफेनोफॉस प्लस आइपरमेथिन, ऐसे मतलब एक कॉन्टैक्ट और सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड आप मिलाकर उसके साथ स्प्रे कीजिए। आप बायो जो बायोलॉजिकल इंसेक्टिसाइड आते हैं उनको भी ले सकते हैं, जैसे कि स्पाइनोसेड फोर्टी फाइव परसेंट वाला, या फिर आप जो रिंग कंट्रोल इंसेक्टिसाइड रहते हैं, इस प्रकार के इंसेक्टिसाइड भी आप ले सकते हैं जो कि रस चूसक कीटों को कंट्रोल करते हैं। तो उनके साथ में आप ऊपर से भी फंगिसाइड मिला के स्प्रे कर सकते हैं। कॉपर ऑक्सीक्लोराइड हो या कार्बेंडाजिम मेनकोजेब हो गया, और भी जो मेनकोजेब कॉम्बिनेशन वाले आते हैं, आप मेटीराम प्लस पायराक्लोस्ट्रोबिन भी स्प्रे कर सकते हैं, जिससे आपको झुलसा रोग नहीं आएगा फसल में। और जो भी लीफ स्पॉट हो या फिर leaf blight, purple blight वगैरह जो भी डिसीज आती है पत्तों पर, वो नहीं आएगी। तो इन बातों का आप ध्यान रख के प्याज की फसल में शुरुआती अच्छी वेजिटेटिव ग्रोथ कर सकते हैं। यदि आप ज़मीन के साथ माइक्रोन्यूट्रिशन नहीं दे पाते हैं तो आप अच्छा लिक्विड माइक्रोन्यूट्रिशन भी स्प्रे के साथ दे सकते हैं। लेकिन किसान भाइयों, आपको टॉनिक से ज़्यादा माइक्रोन्यूट्रिशन पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि यदि माइक्रोन्यूट्रिशन जो रहता है वो जो पौधे रहते हैं उनका बैलेंस लेवल बना के रखता है, उनको नेचुरली ही ग्रोथ करवाता है। लेकिन जो टॉनिक रहते हैं वो अननेचुरली उनकी ग्रोथ करते हैं। तो किसान भाइयों, आप टॉनिक की जगह माइक्रोन्यूट्रिशन यूज़ करें और समय समय पर आप जो thrips रसचूसक कीट होता है उसका अवश्य ध्यान रखें। समय समय पर आप कीटनाशक का स्प्रे करें और हर बार आप टेक्निकल चेंज कर करके स्प्रे करें, ताकि जो कीट रहते हैं वो क्या है कि आपकी जो दवाई रहती है उसके प्रति रेजिस्टेंस नहीं हो पाए और वो मतलब अच्छी तरीके से वो मर पाए। तो किसान भाइयों, इस इन बातों का आप ध्यान रख सकते हैं प्याज में और अच्छी वेजिटेटिव ग्रोथ भी आप कर सकते हैं। किसान भाइयों, यदि यह जानकारी आपको समझ में आई हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और यदि आप चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलते रहे और अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें ताकि और भी किसान भाइयों को जानकारी पहुँच पाए। मिलते हैं किसान भाइयों इसी रोचक जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय जवान, जय किसान, जय हिंद, जय भारत।